नमस्कार, मैं हूं दीपक पांडे और इस वक्त हम मौजूद है Khargone के एक किसान के फार्म हाउस में, जो पहले इंजीनियर थे पैसे से और भूटान में पिचहत्तर हज़ार रुपये महीने की नौकरी करते थे, लेकिन Covid के दौरान नौकरी छूट गई और वापस अपने घर लौट आए। उनके पास खेती भी थी, लेकिन किसानी में इतना कुछ फ़ायदा नहीं मिल पाता था। पहले कपास या जो सामान्य खेती यहाँ होती है वही करते थे, मुनाफा नहीं मिल पाता था। इसी वजह से उन्होंने dairy farm का शुरू किया और आज जो है महीने का लाखों रुपया इनकम इनकी हो रही है। Khargone के छोटी कसरावद क्षेत्र में इनका ये dairy farm हाउस खुला हुआ है, जो रत्नेश dairy farm हाउस के नाम से चलता है और इसको चलाने वाले जो है हमारे साथ मौजूद है Anant Jain. हम सीधे उनसे बात करेंगे कि कैसे इसकी शुरुआत करी, क्या कहाँ से प्रेरणा मिली और शासन ने क्या कुछ इनकी मदद की है इसमें। अनंत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद सर।
और कैसे इसकी शुरुआत हुई dairy farm की, कहाँ से कुछ प्रेरणा मिली, पहले क्या कुछ करते थे, थोड़ा सा बताएं।
मैं पेशे से तो इंजीनियर हूँ, पर जब Covid लगा तो Covid के बाद मतलब कि दो ही चीज़ें हम लोगों को देखने में आई कि जो चीज़ें बंद नहीं हुई, एक तो दूध का व्यापार था और एक मेडिकल का था। पर पेशे से मैं इंजीनियर था तो मेडिकल लाइन में हम लोग जा नहीं सकते थे, तो हम लोगों ने दूध के व्यापार को चुना और धीरे धीरे दूध के व्यापार से हमने एक भैंस से दो भैंस, धीरे धीरे दूध को बढ़ाया, लोगों को हमारा दूध पसंद आने लगा, तो उससे हमने हमारे व्यापार के साथ साथ हमारे पशु भी बढ़ाना चालू करे और दूध के को हम धीरे धीरे बढ़ाते बढ़ाते आज हम कुछ सात सौ लीटर के आसपास दूध को पहुँचा रहे हैं।
कितने पशु आपके पास में हैं, कितने भैंसें हैं, कितने गाय हैं, कौन कौन से नस्लों की हैं?
हम हम लोगों के पास तीस भैंसें हैं और पैंतालीस गाय हैं और हम लोग कसौद में दूध को सर्व करते हैं, होम डिलीवरी करते हैं।
किस समय में शुरू हुआ ये स्टार्टअप आपने शुरू किया और कितने साल हो गए अब इसको, और शासन से क्या मदद मिली आपको?
हमने 2020 में स्टार्ट किया था ये वाले व्यापार को और शासन के थ्रू हम लोगों को, नाबार्ड के थ्रू हमको आ, सरकार ने मदद करी थी और वो हमने जो लोन हमको जो मिला था वो हमने चुका दिया और उसके बाद बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू भी हमको पीएमजीपी के भाई भी हमको मतलब योजना का लाभ मिल रहा है।
कितना लोन लिया था, क्या अनुदान मिला उसमें?
पीएमजीपी के भाई हम लोगों को उन्नीस लाख रुपए का लोन मिला है और उसमें सात लाख रुपए की सब्सिडी है और बारह लाख रुपए हम लोगों को भरना है।
नाबार्ड से कितना मिला था?
नाबार्ड से हमको पाँच लाख रुपए मिला था, उसमें से डेढ़ लाख रुपए की सब्सिडी थी और साढ़े तीन लाख रुपए हमको भरना थे।
आपने देख रहे हैं कि सोलर प्लांट भी लगा रखा है और नेपियर घास की भी आप इसमें खेत में लगा रखी है।
अब मतलब कि दूध के व्यवसाय में बहुत कुछ मिलता है, ऐसा नहीं है, और कृषि में भी बहुत मिल गया है, ऐसा तो कोई हुआ नहीं है। हमारे पास जो पैंतीस से चालीस बीघा जो खेत है, वो पूरे खेत में हमने ग्रीन फोल्डर नेपियर सी ओ इलेवन लगा के रखी हुई है, जिसके अंदर न्यूट्रिशन की जो वैल्यू है वो ट्वेंटी टू परसेंट के आसपास है और उससे दूध भी बढ़ता है, जानवर भी स्वस्थ रहता है और पाचन बहुत आसानी से हो जाता है।
जी, फार्म हाउस जो आपने जो है dairy farm में काफ़ी बड़े क्षेत्र में लगा रखा है, कितने हेक्टेयर में है ये, कितने एरिया में लगा रखा है और क्या-क्या यहाँ पर सुविधाएं आपने ले रखी है, संसाधन उपलब्ध करा रखे हैं?
हमारा जो dairy farm हाउस है वो करीबन करीबन डेढ़ बीघा के आसपास में फैला हुआ है।
थोड़ा सा अगर हम मुनाफे की बात करें तो कितना मुनाफा हो जाता है दूध से और नेपियर घास से, और खर्चा कितना होता है, मतलब शुद्ध आमदनी कितनी हो जाती है?
यदि मैं खर्चे की बात करूँ तो जो हमको दूध से जो आय है, आप ये मान के चलिए कि दूध से हमको आय सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये महीने की होती है, सब पूरा खर्चा काटने के बाद। और यदि मैं नेपियर की बात करूँ तो नेपियर तो अभी हमारे पास इतना नहीं है कि हम बहुत कुछ सेल कर सकें, पर नेपियर पे ही यदि हम काम करें तो इतने ही एवज में अस्सी से एक लाख रुपए पर महीने के हिसाब से मतलब कि अपन माल का मुनाफा ले सकते हैं।
Dairy farm में आपने कई लोगों को रोजगार भी जो दे रखा है, कितने लोगों को रोजगार दे रखा है यहाँ पर?
हम लोगों ने सात से आठ लोगों को रोज़गार दे के रखा हुआ है और रोज़गार के साथ साथ उनकी पत्नियों को भी दे के रखा हुआ, जो आठ लोग काम करते हैं उनकी पत्नियों को भी काम दे के रखा हुआ है कि कुछ काम रहे तो हम लोग उनको भी काम देते हैं। और उनके सबके स्टाफ क्वार्टर यहाँ पे बना के रखा हुआ है, टॉयलेट की व्यवस्था है, पानी की व्यवस्था है, बिजली की व्यवस्था है, तो व्यवस्थाएं भी सभी है और आदमियों को यहाँ पे हम लोगों ने क्वार्टर दे के रखे हुए हैं।
ये थे उनतीस साल के Anant Jain, जो छोटी कसरावद के निवासी है Khargone में, और पिछले चार सालों से dairy farm चला रहे हैं यहाँ पर और आज अच्छा खासा मुनाफा कमा रहे हैं। कई लोगों के लिए ये प्रेरणा बन चुके हैं और इन्हें देख करके वो लोग भी अब dairy farm की ओर बढ़ रहे हैं और खेती के साथ साथ जो है dairy farm से अपनी आय को भी बढ़ा रहे हैं। दीपक पांडे, local18 Khargone.